अमेरे बुद मारी दियो स्टुरेंस कैसो बेट अब आप सब यह स्टुडी फ्रैटर कर रहे हैं बच्चोब वी वर स्टुडी माइक्रोब्स इन यूमन वेलफिर चेप्टर मारा चल रहा था इस पर उनने बहुत सी अप्लिकेशन्स कड़ी थी माइक्रोब्स की कि वो यूमन के लिए किसकी स्टरह से बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं ठीक है? So in today's lecture, we will study about microbes as bio-control agent ठीक है? Agri-culture में हमनी bio-tip का रोल पड़ा था आब अब पढ़ेंगे कि microbes in the field of agriculture agriculture में microbes कहां-कहां use हो सकते हैं क्या-क्या उनका रोल थे ठीक है? बेटा एक जनरल सी बात है आपको पता है कि agriculture में कुछ conventional method पहले से ही use करते हैं ठीक है? But due to less yield जो हमें production है वो ज्यादा amount में नहीं मिलता किस कारव से? क्योंकि most of the crop है that is damaged by the insect, pest कुछ ऐसे insects है जो उसको damage कर देते हैं कुछ ऐसे pest है जो उसको damage कर रहे है ठीक है? जिसके कारव जो हमारी yield है हमारा production जो है जितना amount में होना चाहिए उतना नहीं मिलता ठीक है? अब इसके और भी कारण है कुछ आपकी biotic stress, herb, biotic stress हर्त रहेने factors है जो इस पर फेक्ट कर रहे हैं ठीक है? तो इस चीजों को लेते हुए कि भई जो insects है या bacteria है या microbes है और आपकी कुछ herbs है herbs means जो आपके weeds है कुछ ऐसे extra weeds इस आप घरपतवार करते हैं ठीक है? उसके कारणी जो हमारा production है वो हमें large amount में नहीं मिलता crops का ठीक है? तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए farmers ने कुछ methods adopt किये they started using chemicals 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 को नोने use करने शुरू किये अपनी crops को प्रोटेक्ट करने के लिए ठीक है? और chemicals जो वो use कर रहे थे किस तरह के organism में use कर रहे हैं उसके basis पे अलग लग और chemicals के नाम पड़े जैसे की herbicides ठीक है? science जो प्रण है CID that means to kill ठीक है? तो herbicides weedicides weedicides means to kill weeds ठीक है? तो इस तरह के chemicals use की जाने लगे other than that insecticides insects को kill करने के लिए chemicals यूज करने लगे और आपकी pesticides insecticides weedicides herbicides neemecides bacteriocides तो यह चिजने भी जो chemicals use करने थे they were used to kill harmful pest pest को kill करने के लिए insects को use करने के लिए तो यह सारा चीज़े chemicals हम use करने थे ठीक है यह जो chemicals use करने थे they are somewhat expensive कुछ बहुत expensive थे plus they are harming the environment ठीक है एक तरह के environmental pollution force करने थे दूसरी चीज़ जो हमारी useful crops है sometimes they are they are also harmful for our useful crops जो हमारी main agriculture crops है उनको भी यह harm करने थे ठीक है अगर यह उससे plant की कोड़ी से सब्सक्रिक हो जाते थे तो कई बर के होता it is not easy to post them उनको हटाना बड़ा भुश्की लोगा था ठीक है तो यह सरे चीज़े कुछ सामने आई तो उसी को ज्यान में रखते हुए अगर फार्मर्स करें क्या क्या था कुछ अग्रीकल्च्रल अग्रीकल्च्रिस्ट जो थे उन्होंने कुछ नए मैफ्रस एड़ोट किये कि किस तरह से कुछ ऐसा यूस किया जाए कि वह एमार्मेंट को भी पहीज़ना करें ठीक है अगर फार्मर के लिए भी एफोड़ीवल हूँ ठीक है और जो हमारी मेल क्रोप्स है वो भी उससे प्रोटेक्शन रहे त्मीज वो डैमेज नाव हूँ ठीक है और कईवर क्या होते बच्चों कि बहुत से ऐसे इंसेट्स होते हैं प्रोप्स। कि पेफुफ। कटीक होज़कल के लिए यह useful parasites थे उनकी भी क्या हो जाती थी death हो जाती थी ठीक है तो इन सब चीजों को overcome करने के लिए इन ड्रोबेक्स को overcome करने के लिए एक नया method adopted किया गया that was biological treatment or bio control method ठीक है जिसमें हम biological organism को use कर रही है अपनी crops को बचाने के लिए ठीक है सो उसी में हम आता है माइक्रोब्स थी ठीक है किस तरह से हम माइक्रोब्स को use कर रहे हैं for protection of our desired or main crops ठीक है तो इसमें कुछ examples है बायो herbicides के आपके बायो insecticides के जैसे बायो herbicides के लिए जो आपके अगर हम किसी insect का use कर रहे हैं इसको किल करने के लिए जो हमारी खर्वतवार है उसको किल करने के लिए हम इंसेट्स का use कर रहे हैं ठीक है वह इंसेट्स का इस तरह से एक्स्ट्रा बीट्स को रिमूब करने के लिए अपने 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 फील्ड में ठीक है तो यहां कुछ किल करने के लिए कुछ दूसरे इंसेट्स को किल करने के लिए कुछ दूसरे रिप करने के लिए हम लेडि़ुस करते हैं ठीक है एफेट्स होते है इचा माईर ऐख आर रेड लिए की डूसरे नहीं कहाते हैं ठीक है और ना थे जुदे ममेन खेदव्यस को क्या फटिया है टीक है अधर दिन दीन के लिए यह तो आपको अच्छे के पता है बेटा हमने ब्योटेखनोलोजी में कड़ा था कि किस तरह से बैसिलस थूरीन जैनेसिस जो है हमारा वीटी जो है जो कि एक सोईल बैक्टी इए है उसको यूस किया जाता है तो किल केटरपिलर्स बड़फलाय यह आलग दूसरे इंसेट्स के अगे रिज्ट मोथ के अगे इसको विडिल्स हैं हमारे जो और अफर्ट्स हैं उनके अगे इस परी पेसिलस थूरीन जैनेसिस काफिलिया को यूज किया जाता है ठीक है इसके जो स्कोर्स होते हैं जैनेसिस में वो उनकी बोडी में चला जाता है इसमें हमको इसमें को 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 इसम में हम bacillus pulingenesis का genome integrate कर रहे थे, with the help of factor, but here we are directly using the bacillus pulingenesis by spraying its sports on the plants, clear है, चीए, नेक्स आता है हमारे ट्राइकोडर्म, ट्राइकोडर्मा is a fungus, ट्राइकोडर्मा इक फॉंगस है जिसको यूस किया जाता है, उसके sports को यूस किया जाता है, for killing plant pathogen, जो pathogen हमारी plant को, हमारी crop को destroy गर र ट्राइकोडर्मा फॉंगस को यूस किया जाता है, next हमारा bacillus, it is very most important बेटा, बहुत important है यह from point of view से, कई बार यह पूछा भी गरा है, तो बहुत simple से बार है, bacillus एक तरह के road shaped viruses होते है, जिनमें double stranded DNA प्रेजेंट होता है, as genetic material, ठीक है, तो जो bacillus एका, these are road shaped viruses, which are used to kill particular insects, ठीक है, जो हमारे crop को harm कर रहे है, तो यह जो होते है, these are road shaped and having double stranded DNA as their genetic material, ठीक है, और यह जो double stranded DNA होता है, यह इस तरह के genes को cod करता है, इस तरह के protein को cod करता है, protein or genes को cod करता है, जो हमें help करते हैं, ठीक है, हमें help करते हैं, इस पे उस insect को kill करते हैं, या इस फ़र्दर progeny है, जो viruses है, उनका number increase करने में, इनका protein जो है, और जो आगे फदर, इनका number increase करेंगे, ठीक है, तो क्या होता है, यह जो bacillus वाइरस है, इसको use किया जाता है, particular insect को kill करने के जीए, ठीक है, नॉर्मली क्या होता है बिटा, यह जो पैपिलो वाइरस है, इसकी हमारे में जो है, वो दो जीनस है, nuclear polyhaterovirus, ठीक है, second that is grantnudo virus ठीक है ? दो जीनुस है इसकी Nucleo Polyheterovirus और deignolo virus mainly जो है Nucleo Polyheterovirus genus की जीनुस की जाती है, ठीक है ? इसका में सबसे में फंक्शनलेट इस specific in nature इसको क्या दिया जाथा थीपर में चला जाता है इसको तो सपरे कर दिया जाता है तो यह जी जách आर तल गुंच चाल है कि का जाने जोड़, इबेसिक फोन做agy codific और नीच देदेयो DOG प्लस जो हमारी दूसरे प्लांट्स है जो हमारी प्लांट्स है उनको भी किल नहीं करता है तो यह जीज की बैक्रिण वायर से इसको उस लिया जाता है इसमें IPM में इंटीग्रेट पैस्ट मैनेजमेंट ठीक है पैस्ट मैनेजमेंट को पैस्ट को मैनेज करने के लिए जो इंटीग्रेशन को क्या नतला है हम कुछ वायोपन्टोर एजेंट्स दे रहे हैं प्लस वी आप यूजिग्रेशन की न्यूज़ प्रोड़क्टिविटी ठीक है तो आपको यह जातना है बैक्रिकोवायरस की भी नूट्लियो पोलिएडरोवायरस जो जीनस है वो यूज की जाती है क्यों यूज की जाती है यूज की नहीं करती है तो यह कुछ एक्जामपल थे क्या हमारे बारो इंसक्टिसाइबस के ठीक है बाइ फिक्सिंग आप पर्टिकुलर नूट्रियंट ठीक है देखिए इसी से रिलेंटेड डामिटा ओर्गानिक फार्मिंग ठीक है देखिए जो फर्टिलाजर सेले उस कर रहे थे यह आप केमिकल बेस केमिकल प्रेजर्ट होता है उनमें जो केमिकल है बच्चों वह आपके अनमानट को तो पल्यूट करेगा है साथ ही साथ को जब केमिकल फूडचें में एंटर कर जाता है तो यूमन कंसुम्शन के लिए भी बहुत हामफुल है ठीक है तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए कुछ बायो फर्टिलाइजर सा इन स्पाहिट और इन स्काहिट ओणर्ण केमिकल फिरलेज़न इनको तो ने खामबा इंलिक्री खह matière टो क्या क्या है तो इनको इस किया लगे छाल् Moon कूच गाय। कुछ बैक्टीनिया जिनको यूज किया जाता है तो मेंटेंग दफर्दिलिंडी ओका सॉल इसके पहला आपका आपका राइजोबिया राइजोबिया जो है इसा सिंपायलिक डाप्टी जाता है है जो फ्र bowling प्रोध की और नके साफिल तीड की बेगार्डी जो आपक प्रॉध के शुंधी निमूट्सी CD-3 2 में पुछ बॉडिंब साज और संहे कुछ जाते हैं हैं। यह अज़र जो गैअच्टी सब्स करते हैं। वाजओवियोफैक्टियरिया वante nitrogen fixation का काम करते है ठीके यह क्या करते है? Nitrogen को कुछ useful compound ke convert करते है And those useful compound are used by the plant Ned Marvel, Nitrogen IIebs , Nitroson cycle vàlexing उसमें नेखा तो हम धे लिए tutti which is the nitrogen problem which wein carbon fixation ुँखे तो राइसों भी होते है बाटा वो free living state ने रह सकता है बट इक free living state इक दध्वन फिक्सम नाइडरोजन नाइडरोजन fix में करता हूं free living state में! जब यह प्लेडूडमिनेस प्लाइब दी रूचना सर्भाइब करता है तो यह नाइडरोजन fixation का काम करता है That means it increases the fertility for nitrogen. Nitrogen uptake easily plant कर लेते हैं इसकी helps. तो यह क्या कर रहा है, फटिलाइजर का करा है, फटिलाइजर क्या करते हैं? पटिक्लर आपके जो nitrogen है, फोस्पुरस है या पतेशियम है, NPK लगए फ्टिलाइसर आथ है, Nitrogen, Phosphorus and Potashion, ठीक है? इसकी कभी को पूरा करने के हैं, चैनल को पूरा करते हैं, तो यहना जो घ्राइजोप्रिया को क्या कर रहा है, नाइट्रोजन की डेफिशेंसी को पूरा करते हैं, ठीक है, other than that, some free-living bacteria are also present, कुछ free-living bacteria भी है, जो बिना association में रहते हुए भी बच्चो नाइट्रोजन को fix करते हैं, some of the example are azoprobacter, azospiler, ठीक है, तो यह क्या होए, free-living bacteria रहा हुए, यह free-form में help कर रहें, ठीक है, नाइट्रोजन को fix कर रहें, next आते है हमारा fungus, fungus को सबसे चाहिए जांगा रिटर, mycorrhiza, आपको याद होगा, mycorrhiza is the association of fungus with roots of higher plants, ठीक है, तो इसमें मिली पी जो fungus होती है, that is glomus fungus, glomus fungus along with roots of higher plants, ठीक है, अब यह क्या करती है, पहली चीज के लिए, कि जो fungus है, यह सिर्फ इसको water on fungus absorb करकी नहीं तेरी plant हो, इसके और भी benefit है, plant क्या है, resistant develop कर लेता है, किसके against, against salinity and drought, ठीक है, यह जो plant यह हमारा, इसको benefit क्या हो है, plant में resistant बन जाते हैं, against salinity and drought condition, ठीक है, इसके against क्या प्रेश में resistant डवलक हो गया, second thing, plants, जो root-born pathogen होते हैं, जो soil में pathogen present होते हैं, इसके against भी resistant डवलक हो गता है, root-born pathogen, ठीक है, ठीक है, फंगस को क्या में बना है, बिटर, फंगस को बिटर बिटर, फंगस को बिटर बिटर, फंगस को बिटर, शेल्टर, तू सर्वाइब, place of living, ठीक है, तो इस तरह से association में, ग्रोमस फंगस नाम पुरती हैं, other than that will have cyanobacteria, there are some cyanobacteria which lives on the surface of the water and they help the plants in fixing nitrogen, जिसके तुमाज एक्जाम्पल है, एन अभी नाओया, नौस्टॉप, ऑसलेटेरिया, ठीक है, तो यह भी as a part of fertilizers used होते हैं, ठीक है एक्जाम्पल्स से, microbes के किस तरह से help करते हैं हमारे bio control agent के रूप में, ठीक है, तो हमने पढ़ा कि किस तरह से fertilizer का फ्राम करते हैं, ठीक है बिच्चो, this one is your last topic of this chapter, from next, in next lecture, we will start a new chapter, thank you.